चलिए तो बात करने वाले हैं बाजार के अंदर आज किस तरीके का एक्शन आपको देखने को मिल सकता है। NIFTY 50 लगभग अड़सठ अंकों की गिरावट के साथ में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हम लोग को दिखाई दिया। तो देखिए, हफ्ते का पहला कारोबारी सत्र और एक्शन से भरपूर ये सत्र होने वाला है। काफ़ी सारी खबरें प्राप्त हुई हैं सैटरडे को, संडे को, तो उन पर बाजार के अंदर हम लोग को आज के दिन रिएक्शन देखने को मिलना है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँ कि ओमिक्रॉन के केसेस भी लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, तो उसके मद्देनज़र देखते हुए आपने देखा है कि काफ़ी सारे स्टेट में जो रात्रि कर्फ्यू लगाया गया है, तो उसका भी प्रभाव कहीं ना कहीं हमें बाजार के अंदर पड़ता हुआ नजर आ सकता है। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे DOW JONES की। अमेरिकी बाजारों के अंदर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में लगभग एक सौ छियानवे अंकों की तेजी हम लोग को देखने को मिल चुकी है। उसके बाद में बाजारों के अंदर छुट्टी का माहौल था, तो कहने का मतलब है कि आज के दिन जो रिएक्शन देखने को मिलेगा, जब हम डाउ फ्यूचर देखेंगे तो उससे सही स्थिति स्पष्ट होगी कि बाजार के अंदर इस समय किस तरह की चाल बनती हुई नजर आ रही है। चलिए अब बात कर लेते हैं रियल टाइम इंडेक्स फ्यूचर की। NIFTY 50 इस समय सत्रह हज़ार बाईस अंकों के आसपास इस समय हम लोग को फ्यूचर में ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अब अगर यहाँ पे देखा जाए, काफ़ी सारे बाजार इस तरह के हैं जो कि हरियाली में हैं और कुछ बाजार इस तरह के भी दिखाई दे रहे हैं जिनके अंदर इस समय गिरावट देखने को मिल रही है। अब DOW JONES की बात करते हैं तो फ्लैट दिखाई दे रहा है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि बसपा की बात करते हैं तो गिरावट देखने को मिल रही है। निकाई की बात करते हैं तो लगभग एक सौ बासठ अंकों की गिरावट आपको जापान के इंडेक्स के अंदर इस समय देखने को मिल रही है। तो जापान के इंडेक्स ओपन हो चुके हैं, लगभग एक सौ बासठ अंकों की गिरावट आपको वहां पर देखने को मिल रही है। हैंगसेंग की बात करते हैं तो एक सौ सत्रह अंकों की गिरावट आपको वहां पर देखने को मिल रही है। कुछ बाज़ारों के अंदर गिरावट का माहौल है और कुछ बाज़ारों के अंदर इस समय तेजी देखने को मिल रही है। तो संकेत ओवरऑल मिले जुले हैं। दोस्तों अब रुक कर लेते हैं खबरों वाले शेयर की तरफ। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँ कि कौन सी कंपनी होने वाली है, तो केनरा बैंक होने वाला है। बड़ी हलचल आपको केनरा बैंक के शेयर के अंदर देखने को मिल सकती है, क्योंकि केनरा बैंक अब लगभग पच्चीस सौ करोड़ का fund Basel third compliant tier second के माध्यम से यहाँ पे रेज करने वाला है। दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए ये योजना केनरा बैंक बनाता हुआ नजर आ रहा है। बड़ी हलचल आपको केनरा बैंक के शेयर के अंदर देखने को मिल सकती है। पिछले पाँच दिन अगर देखे जाए तो लगभग दो सौ रुपये से ऊपर के लेवल बनते हुए नजर आए थे। स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिली थी। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है। इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। तो बात करने वाले हैं अगली कंपनी के बारे में, तो अदानी ट्रांसमिशन लिमिटेड। बड़ी हलचल आपको अदानी के इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकती है, क्योंकि ये कंपनी दो प्रोजेक्ट के अंदर मेगा इन्वेस्टमेंट करने वाली है। तो दो प्रोजेक्ट लगभग चौदह सौ करोड़ के होंगे। बड़ी हलचल आपको इस कंपनी के शेयर के अंदर देखने को मिल सकती है। छः महीने की बात करें तो ओवरऑल आउटलुक पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। फिफ्टी टू परसेंट से ज़्यादा की तेजी आपको शेयर के अंदर देखने को मिल चुकी है। इसी तरीके से अगर एक साल की बात करते हैं तो लगभग तीन सौ सात परसेंट से ज़्यादा की तेजी आपको शेयर के अंदर देखने को मिल चुकी है। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है। इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। दोस्तों बात करने वाले हैं अगली कंपनी के बारे में, तो मणप्पुरम फाइनेंस लिमिटेड। बड़ी हलचल आपको मणप्पुरम के शेयर के अंदर देखने को मिल सकती है। आपको बताना चाहूँ कि मणप्पुरम फाइनेंस Redeemable non convertible debentures issue करता हुआ नजर आ रहा है। कुल कीमत की बात करते हैं तो लगभग पाँच बिलियन रुपीस के आसपास बताई जा रही है। तो ओवरऑल आउटलुक पॉजिटिव देखने को मिल सकता है। पाँच दिन की बात करते हैं तो लगातार शेयर के अंदर तेजी देखने को मिल रही है। एक महीने की बात करते हैं तो स्टॉक के अंदर जो गिरावट देखने को मिली थी, अब देखिए एक रिवर्सल देखने को मिला है मणप्पुरम के इस शेयर के अंदर। एक सौ सतहत्तर से भी ऊपर के लेवल बनते हुए नजर आए थे। एक महीने का जो चार्ट पैटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एक साल की बात करते हैं तो उठापटक भारी आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिल चुकी है। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। तो बात करने वाले हैं अगली कंपनी के बारे में, तो RBL Bank. बड़ी हलचल आपको RBL Bank के शेयर के अंदर देखने को मिल सकती है, क्योंकि आरबीआई यहाँ पे अपॉइंट करते हुए नजर आ रहे हैं योगेश के दयाल को as a chief general manager. तो ये नई नियुक्ति हमें RBL Bank के अंदर देखने को मिल रही है। तो देखिए खबर का असर हमें कहीं ना कहीं स्टॉक के अंदर देखने को जरूर मिलना चाहिए। आज के दिन का जो बाजार होने वाला है ओवरऑल हम लोग को मिला जुला देखने को मिल सकता है। तो बाजार की ओपनिंग हो सकती है स्लो, लेकिन हो सकता है कि बाद में इसके अंदर हम लोग को तेजी का माहौल बनता हुआ नजर आए। कुछ ऐसी कंपनी है जो कि आज फ्यूचर एंड ऑप्शंस के अंदर बैन देखने को मिल सकती है, जैसे कि Escorts, India Bull housing finance और आइडिया, Vodafone Idea. तो ये कुछ ऐसी कंपनी है जो कि आज फ्यूचर एंड ऑप्शंस के अंदर बैन देखने को मिलने वाली हैं। दोस्तों अगर आप नए हैं, डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप, आप स्टॉक के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों के लिए पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.